Hello everyone, welcome to my YouTube channel Universe is Unique. आप सभी का मेरे YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। आज है Thursday, October fifth, twenty twenty three. English vocabulary में wordoftheday is worthless. W O R T H L E double S. Worthless का मीनिंग होता है बेकार या व्यर्थ का, यानी कोई भी चीज़ बेकार हो जाती है जो यूज़ में नहीं आती है उसको हम कह सकते हैं worthless. या हम कभी कभार पर्सन के लिए भी यूज़ कर लेते हैं कि कहते हैं ना ये किसी काम का नहीं है, worthless है जो पर्सन कोई काम नहीं करता है। सो हम इस तरीके से worthless का यूज़ कर सकते हैं। हैविंग नो वैल्यू और यूज़, यानी कि कोई भी ऐसी चीज़ जिसकी कोई वैल्यू नहीं है या उसका कोई यूज़ नहीं है। The meaning of worthless is lacking worth, यानी कि उसकी कोई worth नहीं है, इम्पोर्टेंस नहीं है, कोई वैल्यू नहीं है। हैविंग नो फाइनेंशियल वैल्यू, ये हुआ है थिंग्स के लिए यूज़, कि कोई भी चीज़ है अगर उसकी कोई भी फाइनेंशियल मॉनेटरी वैल्यू नहीं है तो वो worthless है। हैविंग नो यूज़, इम्पोर्टेंस और इफ़ेक्ट, यानी कि वो किसी भी यूज़ की नहीं है और ना ही उसकी कोई इम्पोर्टेंस है। सो ये होता है worthless का मीनिंग, जो कि हम यूज़ करते हैं बेकार के लिए कि ये किसी काम की नहीं है, या कोई पर्सन के लिए कि ये किसी काम का नहीं है, worthless है। किसी भी चीज़ के लिए हम यूज़ कर सकते हैं worthless को। सो worthless का मीनिंग होता है बेकार, व्यर्थ का, जिसकी कोई वैल्यू नहीं है, कोई इम्पोर्टेंस नहीं है और ना ही उसका कोई यूज़ किया जा सकता है। फॉर एग्ज़ाम्पल हम कह सकते हैं ना कि अगर कोई चीज़ टूट गई है, मान लीजिए टेबल टूट गई है या कुर्सी टूट गई है, तो हम कहते हैं ना worthless है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, बेकार है, अब इसको फेंक देना चाहिए। तो इस तरीके से इस वर्ड को यूज़ किया जाता है। Now we move on to the synonyms and antonyms of worthless. Synonyms of worthless are valueless, useless, insignificant, negligible और good for nothing. Good for nothing person के लिए यूज़ किया जाता है, ऐसे पर्सन के लिए जो किसी काम का नहीं होता, उसे कोई काम करना नहीं आता ढंग से। सो ये वर्ड यूज़ किया जाता है पर्सन के लिए, that you are good for nothing, तुम, तुम्हारे बस की कोई काम नहीं, तुमसे कुछ नहीं होता। इस तरीके की फ्रेजेस के लिए ये वर्ड यूज़ होता है।
Now antonyms of worthless. अब देखिए worthless का जो मीनिंग है वो है कि बेकार, कोई किसी काम का नहीं, कोई इम्पोर्टेंस नहीं है उसकी। तो उसका ऑपोजिट Antonyms क्या होगा कि बहुत ही useful है, valuable है। So now look at the antonyms of worthless. Valuable, precious, useful, worthy और प्रॉफिटेबल। सो ये है synonyms और antonyms of worthless. Now we move on to example sentences so that we can understand it in a much better or easy way. Sentence number 1 is the boots may be nice but they are worthless if they don't fit you. यानी कि बूट्स जो हैं पैरों में पहनने वाले फुटवेयर वो अच्छे हैं शायद, नाइस हैं, but they are worthless if they don't fit you. यानी कि अगर ये आपके पैरों में नहीं आते, अगर आपको ये फिट नहीं होते तो फिर ये बेकार हैं। कभी कभार होते हैं ना कि कोई ड्रेस हमें बहुत पसंद आ जाती है या कोई भी चीज़ हमें ऐसी पसंद आ जाती है पर वो हमारे साइज़ की नहीं होती, तो एक तरीके से उसको ख़रीदना worthless है, बेकार है। सो ये इस सेंटेंस में बताया गया है। Now second is this land is worthless for agriculture. यानी कि ये जो लैंड है, ज़मीन है, वो एग्रीकल्चर यानी खेती करने के लिए बिल्कुल बेकार है, worthless है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि वो जो ज़मीन है वो उपजाऊ नहीं है, वहाँ खेती नहीं की जा सकती, वहाँ बीजों में से अंकुर नहीं निकलेगा। Now third sentence is an 8 year old car is almost worthless. यानी कि आठ साल पुरानी, आठ साल पुरानी गाड़ी जो है वो बिल्कुल worthless है, क्योंकि उसका कोई यूज़ ही नहीं किया जा सकता। अब 8 साल एक गाड़ी चल चुकी है, इतनी पुरानी हो चुकी है तो बेकार है, उसके सारे पार्ट्स घिस चुके होंगे, ना ही वो ढंग से काम कर रही होगी, और काम कर भी रही होगी तो बहुत अटक अटक के चल, चलते चलते रुक जाती होगी। सो इस तरीके से 8 साल पुरानी गाड़ी बेकार है, बिल्कुल worthless है, किसी काम की नहीं है, कोई यूज़ नहीं है। Fourth sentence is without wisdom wealth is worthless. यानी कि अगर आपके पास बुद्धिमत्ता नहीं है, इंटेलिजेंस नहीं है, विजडम नहीं है, तो आपकी जो वेल्थ है, संपत्ति है, वो बेकार है कि आप उसको किस तरीके से यूज़ करेंगे अपनी वेल्थ को।
So this is the whole description of English vocabulary word worthless, which means बेकार, having no value or use, having no use or importance. अगर आप मेरे YouTube channel पर नए हैं तो मैं आपको बता दूं, मैं अपने YouTube channel UNIVERSE IS UNIQUE पर डेली के डेली एक English vocabulary word with meaning, synonyms, antonyms और एग्जाम्पल sentences के साथ डिटेल्ड एक्सप्लेन वीडियो अपलोड करती हूँ at 9 A M sharp in the morning. So अगर आप डेली english vocabulary word सीखना चाहते हैं तो मेरे YouTube channel UNIVERSE IS UNIQUE को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी हिट कर दें ताकि आपको आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें और डेली के डेली आप english vocabulary के न्यू words सीखें। Thank you, thank you so much for watching.